Welcome to Baruah's e-learning. आज के इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं अलजेब्रा यानी कि बीजगणित for all exams practice set number two. Practice set number one हम अगले वीडियो में एक्सप्लेन किए हैं, तो जो लोग आप नहीं देखे हो तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किया गया है, आप जाकर उसको देख सकते हो। तो अलजेब्रा यानी कि बीजगणित फॉर ऑल एग्जाम्स, आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपके साथ वैसे क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं जो ज़्यादातर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो इसीलिए वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करें। क्वेश्चन है if root over seven minus two divided by root over seven plus two is equal to a root seven plus b then the value of a is. अभी ये वाला जो हम लोगों को इक्वेशन दिया गया है इसमें से हम लोगों को ए का वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको कैसे सॉल्व करते हैं आपको दिखाते हैं। जैसे root over seven minus two root over seven plus two दिया गया है, a root seven plus b. जब भी आपको ऐसा नंबर दिखेगा जो root over seven minus two और root over seven plus two, यहाँ पे माइनस है और यहाँ पे प्लस है, तब ऐसे सिचुएशन में आप क्या करोगे, ये जो है इसका आप स्क्वायर कर दोगे, स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, और ये जो है इसका आप होल स्क्वायर कर दो, ठीक है। मैं इस तरफ का बार बार नहीं लिखूंगा, तो डायरेक्ट आप देख सकते हो यहाँ पे इसको क्या हो जाएगा, a square plus b square minus two a b, तो ए स्क्वायर का सेवन हो जाएगा प्लस बी स्क्वायर का फोर हो जाएगा माइनस टू ए बी का क्या हो जाएगा फोर रूट सेवन, और यहाँ पे हो जाएगा आपका सेवन प्लस फोर, सॉरी यहाँ पे माइनस होगा। जब भी आप ऐसा एक्सप्रेशन देखोगे तो नीचे वाला को आप a square minus b square कर दोगे और ऊपर वाला जो टर्म है उसको आप होल स्क्वायर कर दोगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आ गया आंसर थ्री और इलेवन हो जाएगा minus four root seven is equal to a root seven plus b. Okay, इसको हम सेपरेट करके लिखेंगे, जैसे eleven root three minus four root seven by three ऐसा हम लिख सकते हैं, a root seven plus b. अब क्या है, ये जो इक्वेशन आप देख रहे हो ये इक्वेशन को हम इक्वेटिंग करेंगे, दोनों साइड को मिलाएंगे। जैसे यहाँ पे रूट सेवन है तो यहाँ पे एक रूट सेवन वाला टर्म है, ठीक है। तो हम इसको एट वाला टर्म ले लेंगे, a is equal to minus four root seven by three, मतलब a root seven is equal to minus four root seven by three. तो इससे क्या निकल जाएगा हमको, ए का वैल्यू निकल जाएगा माइनस फोर बाई थ्री और जो बी है वो हो जाएगा इलेवन बाई थ्री। ओके, तो यहाँ पे आपको क्या दिया गया है, ए का वैल्यू निकालने, तो a is equal to minus four by three, यानी कि a is equal to minus four by three answer है। नंबर टू क्वेश्चन है, if five to the power root x plus twelve to the power root x is equal to thirteen to the power root x, then x is equal to कितना होगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे पावर में रूट एक्स है, और यहाँ पे हमको सिंपल x का वैल्यू निकालना है। तो ये जो इक्वेशन आप देख रहे हो, ये इक्वेशन देख के कोई स्टूडेंट्स, कोई कैंडिडेट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन इसको सबसे आसान तरीका से हम सॉल्व करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे रूट एक्स दिया गया है, रूट एक्स जैसे दिया गया है और यहाँ पे ऑप्शन चार दिया गया है, एक में फ्रैक्शन है और बाकी में सिंपल नंबर्स है। तो हम क्या करेंगे, इसमें ऑप्शन के साथ डायरेक्ट हम आंसर निकालने के लिए कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पे क्या करोगे, five plus twelve is equal to thirteen लिख लो। यहाँ पे रूट एक्स दिया गया है, ये एक्सप्रेशन, ये फ्रैक्शन वाला ऑप्शन को हम नहीं पकड़ेंगे, हम सबसे पहले ये वाला ऑप्शन को पुट करते हैं। अगर रूट एक्स में हम फोर लिखते हैं, एक्स के वैल्यू में फोर लिखते हैं, तो रूट ओवर फोर को कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। तो हम five to the power two, twelve to the power two, thirteen to the power two लिख देते हैं, ठीक है। तो फाइव स्क्वायर कितना हो जाएगा, twenty five plus twelve square कितना हो जाएगा, one forty four is equal to thirteen square कितना होगा, one sixty nine. This implies क्या हो जाएगा, twenty five plus one forty four, one sixty nine हो जाएगा, is equal to one sixty nine, यानी कि दोनों तरफ बराबर हो गया, L H S is equal to R H S हो गया है। तो यानी कि एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। ये बहुत ही आसान तरीका से इसको आप सॉल्व करने का कोशिश करिएगा। नंबर थ्री क्वेश्चन है, if two to the power twice x minus y is equal to sixteen and two to the power x plus y is equal to thirty two, then the value of x y is कितना होगा। तो इसको भी हम सबसे आसान तरीका से आपको सॉल्व करने के लिए कोशिश करने के लिए सिखाएंगे। तो सबसे पहले आपको देखना है यहाँ पे, यहाँ पे two to the power twice x minus y है, तो अब ये सिक्सटीन जो है इसको हम टू टू दी पावर में लिख सकते हैं, तो कितना में लिख सकते हैं, two to the power four. और ये जो थर्टी टू है इसको भी हम two to the power five में लिख सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये इक्वेशन को लिखते हैं two to the power twice x minus y is equal to two to the power four, और इसको लिखते हैं, इसको नंबर वन दे देंगे हम, और इसको लिखते हैं two to the power x plus y is equal to two to the power, two to the power five. तो यहाँ पे आप देख सकते हो बेस बेस सेम है, तो हम पावर इक्वल कर सकते हैं, twice x minus y is equal to four, ये नंबर वन है, और ये हो जाएगा x plus y is equal to five, ये हो गया नंबर टू, ठीक है। तो ये दो इक्वेशन है, तो इससे हम क्या करेंगे अभी, यहाँ पे आप देख सकते हो ट्वाइस एक्स माइनस वाई है, तो वाई सिंगल है, तो इससे हम वाई का वैल्यू निकाल लेते हैं, y is equal to five minus x, ठीक है। तो ये वाई का वैल्यू इसमें पुट कर देते हैं, twice x minus five plus x is equal to four, this implies three x is, ये three x is equal to four plus five, this implies x is equal to nine by three, तो x is equal to three हो गया। अगर एक्स थ्री हो गया तो यहाँ पे अगर हम पुट करते हैं five minus three is equal to two होगा, तो यहाँ पे क्या दिया गया है, एक्स वाई का value, x y means three into two, तो इज इक्वल टू सिक्स हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर।
कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आप सॉल्यूशन को सबसे ट्रिकी वे में, ट्रिकी सॉल्यूशंस को आप सिंपल वे में एकदम शॉर्टकट ट्रिक्स में आप सॉल्व करने के लिए कोशिश करोगे। तो अब बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर।
Number four
क्वेश्चन है, if x square plus y square plus one by x square plus one by y square is equal to four, then the value of x square plus y square is कितना होगा। यानी कि ये जो इक्वेशन है इसमें से ये वाला x square plus y square का हमको वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले हमको इसको कैसे सॉल्व करना है आपको दिखाते हैं। X square plus y square plus x square plus one by y square, इसको हम लिख लिए हैं यहाँ पे। ये जो फोर है इसको हम इधर लेकर आ जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, ये जो एक्स वाला टर्म है इसको हम पेयर करेंगे, ठीक है, और वाई वाला टर्म को एक साथ लिखेंगे, minus four is equal to zero. अब ये हो गया एक्स, ये हो गया वाई, ये दोनों दो भाई हैं। तो आप क्या करोगे, यहाँ पे आपके पास फोर है, तो आप फोर को दोनों में बांट देने से कितना हो जाएगा, प्लस एक्स स्क्वायर, इसको माइनस टू दे दे, plus y square plus one by y square minus two is equal to zero. तो आप देख सकते हो ये हो गया a square plus b square हो गया, यानी कि a square plus one by x b हो गया, इसका स्क्वायर हो गया, माइनस टू ए बी। अगर हम माइनस टू ए बी करने के लिए जाते हैं तो ये कैंसिल होकर सिर्फ माइनस टू रह जाता है। तो ये जो x square plus one by x square minus two है, इसको हम x plus one by x minus x minus one by x whole square लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे माइनस ट्वाइस ए बी है तो इसीलिए यहाँ पे माइनस होगा। प्लस इसको भी सेम तरीके से हम लिख सकते हैं y minus one by y whole square is equal to zero लिख सकते हैं। दिस इंप्लाइज इस इक्वेशन में a square plus b square is equal to zero, a square plus b square is equal to zero, it means that a square is also zero and b square is also zero. अगर जीरो प्लस जीरो हम करते हैं इज इक्वल टू जीरो होता है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, x minus one by x whole square is equal to zero लिख सकते हैं, y minus one by y whole square is equal to zero लिख सकते हैं, ठीक है। तो इससे क्या निकल जाएगा, x minus one by x is equal to zero, okay. This implies x square minus one is equal to zero, तब x इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। सिमिलरली y भी क्या हो जाएगा, y is equal to one हो जाएगा। Similarly y is equal to one हो जाएगा। ये जो टर्म है इसको हम अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर देते हैं। One minus x whole square is equal to zero, तो x minus one by x is equal to zero होता है, तो इसका एलसीएम लेके अगर करेंगे x square minus one by x is equal to zero, this implies x square minus one is equal to zero, this implies x square is equal to one, तो x is equal to one होगा, ठीक है। तो y is equal to one निकल गया। अब निकालना है क्या हमको, x square plus y square निकालना है, तो one square plus one square कितना हो जाएगा, one plus one is equal to two, यानी कि ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो आज का अलजेब्रा का practice set number two complete हो गया है। तो ऐसे ही कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के रीजनिंग्स, मैथ्स और दूसरे अलग सब्जेक्ट के वीडियोस पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए। Thank you.